Good morning friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज daily current affairs में 25 और 26 अक्टूबर के जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन्हें हम डिस्कस करने वाले हैं current affairs से रिलेटेड। दोस्तों, आपकी पिछली क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए हम पिछली क्लास के जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको भी हमने इसमें डिस्कस किया हुआ है इस पूरे लेक्चर में, तो आप इसे बहुत ही ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखिएगा। नोट बना लीजिएगा जिससे आपको एग्जाम के समय कोई दिक्कत और परेशानी ना आए। आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के लिए विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जो केपी अश्विनी है उन्हें संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के लिए विशेष दूत के रूप में चुना गया है। उनका संबंध किस राज्य से है? तो दोस्तों उनका संबंध याद रखिएगा, उनका संबंध किस राज्य से है? कर्नाटक से है, ठीक है। और वो इस पद पर नियुक्त होने वाली पहली भारतीय हैं और पहली एशियाई महिला हैं, ठीक है। ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर करते जाइएगा। जो केपी अश्विनी है वो नस्लवाद और जातिवाद से जुड़े हुए मुद्दे उठाती हैं और जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस पर भी बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। तो इन सभी बातों को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के द्वारा उन्हें विशेष दूत नियुक्त किया गया है। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की बात करें तो इसका गठन 2006 में हुआ था। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसका गठन सैंतालीस सदस्यों के साथ हुआ था और दोस्तों भारत भी वर्तमान में इसका मेंबर बना हुआ है। मानवाधिकार के लिए उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया था अभी हाल ही में दोस्तों? तो वोल्कर तुर्क को मानवाधिकार के लिए उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है और वोल्कर तुर्क जो है वो किस देश के हैं? ऑस्ट्रिया के हैं। अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, हर एक एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो जो ऋषि सुनक हैं वो ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। किस नंबर के बने हैं? तो दोस्तों संतावनवें नंबर के बने हैं, ठीक है। इससे पहले कौन था प्राइम मिनिस्टर? तो दोस्तों जो लिज ट्रस थी वो वहां की प्राइम मिनिस्टर थी, लेकिन उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो दोस्तों अब ऋषि सुनक जो हैं वो ब्रिटेन के संतावनवें प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, ठीक है। और ऋषि सुनक ब्रिटेन के पहले अश्वेत प्राइम मिनिस्टर होंगे। इसके अलावा वह पहले हिंदू और पहले भारतीय मूल के प्रधानमंत्री होंगे। उनकी पार्टी का नाम क्या है? Conservative party. तो कंजर्वेटिव पार्टी का जो संसदीय दल है उसने उन्हें अपना नेता चुना है। ऋषि सुनक पहली बार 2015 में सांसद बने थे और 2019 में बोरिस जॉनसन की जो गवर्नमेंट थी उसमें वो वित्त मंत्री के रूप में भी काम कर चुके हैं। अगला प्रश्न है, फोर्ब्स की 100 सबसे अमीर भारतीयों की लिस्ट में प्रथम स्थान किसका है? तो प्रथम स्थान पर कौन है? गौतम अदाणी। दोस्तों यहाँ जो फोर्ब्स है यह क्या है? एक पत्रिका है। तो उसके द्वारा अभी हाल ही में भारत के 100 सबसे अमीर भारतीयों की लिस्ट को जारी किया गया है। तो इसमें पहला स्थान किसका है? गौतम अदाणी का।
तो दोस्तों अदानी समूह के जो प्रमुख हैं गौतम अदानी, तो वो 100 सबसे अमीर भारतीयों की लिस्ट में पहले स्थान पर हैं। ठीक है, उनकी संपत्ति कितनी बताई गई है? 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर। ठीक है, चलिए हम टॉप फाइव की बात कर लेते हैं। तो पहले स्थान पर हैं गौतम अदानी 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर की संपत्ति के साथ। दूसरे स्थान पर है मुकेश अंबानी 88 बिलियन अमेरिकी डॉलर की संपत्ति के साथ। तीसरे स्थान पर है राधा किशन दमानी 27.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर संपत्ति के साथ। चौथे स्थान पर है साइरस पूनावाला, इनकी संपत्ति बताई गई है 21.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर। पांचवें स्थान पर है शिव नादार और इनकी संपत्ति बताई है 21.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर। तो दोस्तों अगर हम टॉप फाइव भारतीय अमीर अमीरों की बात करें तो ये हैं टॉप फाइव भारतीय अमीर। अगला प्रश्न है, भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन के चेयरमैन और एमडी कौन बने हैं, यानी सीएमडी कौन बने हैं भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन के? तो वो बने हैं प्रदीप सिंह खरोला। कौन बने हैं दोस्तों? प्रदीप सिंह खरोला। अगर हम बात करें भारत व्यापार संवर्धन संगठन की तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना 1 अप्रैल 1977 को हुई थी। इसके चेयरमैन कौन है और एमडी कौन है? तो वो है प्रदीप सिंह खरोला। भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन भारत की प्रमुख व्यापार संवर्धन एजेंसी है जो व्यापार और उद्योग के लिए सेवाओं का एक व्यापक स्पेक्ट्रम प्रदान करती है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों हर साल संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है वो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन की स्थापना की गई थी। और यह दिवस कब से मनाया जा रहा है? 1948 से मनाया जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र में सदस्य देश कितने हैं? 193 हैं। कितने हैं दोस्तों? 193। संयुक्त राष्ट्र की ऑफिशियल लैंग्वेज कौन कौन सी है? रूसी, अंग्रेजी, फ्रेंच, अरबी, चीनी और स्पेनिश। संयुक्त राष्ट्र का आदर्श वाक्य क्या है? स्वस्थ ग्रह पर शांति, गरिमा और समानता। वर्तमान में महासचिव कौन है? तो वो है एंटोनियो गुटरेज। और एंटोनियो गुटरेज जो हैं वो दोस्तों किस देश के हैं? पुर्तगाल के हैं। और अभी कुछ समय पहले दोस्तों जो एंटोनियो गुटरेज हैं उन्होंने भारत की यात्रा की थी, गुजरात भी गए हुए थे। मुख्यालय कहाँ है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र का? तो वो है न्यूयॉर्क, अमेरिका में। अगला प्रश्न है, किस देश में हैंडगन की खरीद, बिक्री और हस्तांतरण पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो ऐसा किया गया है कनाडा में। कहां पर किया गया है दोस्तों? कनाडा में। हैंडगन का मतलब है हाथ से चलाई जाने वाली बंदूक। तो उसकी खरीद, बिक्री और हस्तांतरण पर पूरी तरह से प्रतिबंध कहां लगाया गया है? कनाडा में लगाया गया है। दोस्तों आप सभी लोग अमेरिका में देखते होंगे कि छोटे-छोटे बच्चे जो हैं वो स्कूलों में गोलियां चला देते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पर लाइसेंस लेने के जो नियम है बहुत ही सरल है।
और सबको लाइसेंस मिल जाता है, सब बंदूक रख सकते हैं। इसी प्रकार का कुछ नियम था कहाँ पर? कनाडा में। लेकिन अब वहां पर उसकी खरीद, बिक्री और हस्तांतरण पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, तो उन्होंने इन उपायों से आयातित हैंडगन को प्रतिबंधित करने के प्रयासों में मदद मिलेगी, ये कहा है उन्होंने। कनाडा के की बात करें तो कैपिटल क्या है? ओटावा है और प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो हैं। यहाँ की जो करेंसी है वो है कैनेडियन डॉलर, ठीक है, और ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। और दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करें कनाडा की, तो इसका जो स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो रूस के बाद इसी का स्थान है, रूस, ठीक है, और फिर उसके बाद कौन है? कनाडा है। अगला प्रश्न है, ग्लोबल पेंशन इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक है 41। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि भारत को जो निजी पेंशन व्यवस्था है उसके तहत कवरेज को बढ़ावा देने की जरूरत है। 2021 के सूचकांक में 43 देशों में भारत के स्थान 40वां था और जो ग्लोबल पेंशन इंडेक्स है इसमें 44 देशों का अध्ययन किया जाता है, जो कि दोस्तों ये जो 44 देश हैं ये पैंसठ प्रतिशत पॉपुलेशन को कवर करते हैं पूरी दुनिया की। इस सर्वेक्षण में या इस इंडेक्स में आइसलैंड, नीदरलैंड और डेनमार्क टॉप पर बने हुए हैं, यानी टॉप थ्री कंट्री जो है वो कौन है? आइसलैंड, नीदरलैंड और डेनमार्क। अगला प्रश्न है, भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का जो उद्घाटन है वो मुंबई महाराष्ट्र में किया गया है। दोस्तों यह प्रणाली महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा डेवलप की गई है। इसका उद्देश्य है प्रवासी गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माताओं और बच्चों के बारे में एक ही प्रणाली पर तत्काल अपडेट जानकारी प्रदान करना। यानी जो गर्भवती महिलाएं हैं और जो स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं और जो बच्चे हैं उनकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी, ठीक है, एक ही जगह मिल जाएगी। तो इसी को कहा गया है माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम। तो ये कहां पर शुरू हुआ है? मुंबई महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? एकनाथ शिंदे हैं। और राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पुरस्कार 2021 में पहला स्थान मिला है? तो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी 2021 में पहला स्थान मिला है किसे? उत्तर प्रदेश को। किसे मिला है दोस्तों? उत्तर प्रदेश को मिला है। दूसरा स्थान मध्य प्रदेश को, तीसरा स्थान किसे मिला है? तमिलनाडु को मिला है। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी की, तो इसे 25 जून 2015 को शुरू किया गया था और दोस्तों इस योजना को केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा लागू किया जा रहा है।
अगला प्रश्न है, अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने छह मेडल जीते हैं। अगर हम टोटल मेडल की बात करें तो टोटल छह मेडल जीते हैं। किसमें? अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में। ठीक है, तो दोस्तों इस चैंपियनशिप का जो आयोजन है ये 17 से 23 अक्टूबर 2022 तक स्पेन में किया गया है और स्पेन का एक शहर है जिसका नाम है पोंटेवेद्रा। क्या नाम है? पोंटेवेद्रा। तो यहां पर इसका आयोजन किया गया है और भारत ने एक गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम मेडल टैली की बात करें तो भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? छह मेडल जीते हैं। साजन भानवाला ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है ग्रीको रोमन 77 किलोग्राम भार वर्ग में। विकास ने ब्रॉन्ज मेडल ग्रीको रोमन में 72 किलोग्राम भार वर्ग में। नितेश ने कांस्य पदक जीता है यानी ब्रॉन्ज मेडल ग्रीको रोमन में संतानवे किलोग्राम भार वर्ग में। अंकुश ने सिल्वर मेडल जीता है और महिला कैटेगरी में 50 किलोग्राम भार वर्ग में। मानसी अहलावत ने दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल जीता है और महिला कैटेगरी में और उनसठ किलोग्राम भार वर्ग में। अमन सहरावत की बात करें तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता हुआ है। दोस्तों अमन सहरावत का नाम जरूर आपको याद रखना है, तो इन्होंने पुरुष कैटेगरी में संतावन किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता हुआ है। अगला प्रश्न है, विश्व पोलियो दिवस 2022 कब मनाया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा 24 अक्टूबर को। कब मनाया गया? 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस भी मनाया जाता है और विश्व पोलियो दिवस भी मनाया जाता है। तो दोस्तों 2014 में WHO के द्वारा भारत को पोलियो मुक्त घोषित किया गया था। ठीक है, पोलियो का पहला जो टीका है वो उन्नीस सौ बानवे में बना था। किसने बनाया था? जोनास साल्क ने बनाया था। ठीक है, और पोलियो दोस्तों दूषित भोजन और पानी से फैलने वाली एक संक्रामक बीमारी है। ये पोलियो नामक वायरस से फैलती है। ठीक है, और इस बीमारी से हमारा जो नर्वस सिस्टम है या जो तंत्रिका तंत्र है वो प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है दोस्तों, इसरो के आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक के रूप में किसे नॉमिनेट किया गया है? तो जो शंकर सुब्रमण्यम के हैं उन्हें आदित्य एल वन मिशन का प्रधान वैज्ञानिक बनाया गया है। जो आदित्य मिशन है इसके 2023 तक लॉन्च होने की संभावना है। दोस्तों शुक्रयान मिशन भी बनाया है भारत इसरो ने, तो वो कब लॉन्च होगा? 2024 में। तो ऐसी योजना बनाई गई है और अभी ये कहा गया है दोस्तों इसरो के द्वारा कि जून 2023 में, कब दोस्तों? जून 2023 में इसरो के द्वारा जो चंद्रयान 3 है उसको भी लॉन्च किया जाएगा। तो आपको इतना याद रखना है कि जो इसरो का आदित्य एल वन मिशन है जो कि सूर्य की खोज के लिए जाएगा, तो उसका प्रधान वैज्ञानिक किसे बनाया गया है? शंकर सुब्रमण्यम के को बनाया गया है। ठीक है, आपको याद रखना है कि जो आदित्य एल मिशन है ये किसके लिए है? सूर्य की खोज करने के लिए है।
आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Rishi Sunak, Nadhim Zahawi, Boris Johnson या लिज ट्रस? जो भी इसका राइट आंसर हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो मिलेगा आपको हमारे Telegram पर और एप्लीकेशन पर, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। एप्लीकेशन पर आपको मंथली current affairs और जो भी अन्य महत्वपूर्ण current affairs के और daily current affairs का जो पीडीएफ है ये आपको डेली मिल जाता है एप्लीकेशन पर, तो आप एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।